आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं हमना हो तो आज किस वीडियो में आपसे बहुत सी मालुमात शेयर करने की कोशिश करेंगे तो सबसे पहली बात कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की अर्षद शरीफ शेहीद की वालदा से बुलकात उन्होंने एक जुमला बोला जो बहुत ही जगा ट्रेंड कर रहा है बहुत ही लोगों की जुबान पर है कि मा जी मैं अल्ला को गवाह बना कर कहता हूँ कि अर्षद की कातिल जो हैं वो जेल में होगी तो क्या पाकिस्तानी आर्मी अपने इदारे की इजद को दुबारा बहाल करने में काम्याब हो पाएगी अब अर्षद शरीफ जैसे तहकीकाती जर्नलिस्त जिन्होंने बहुत से मुकामात पर अपनी जान की परवाह किये बग्यारब फोर्स को कवर किया जन्हें दिखाया गया है कि हमारे लिए आम पाकिस्तानी शहरी के लिए एक आर्मी कितनी तगोदों कर रही होती है कितनी मुशक्कत कर रही होती है उनकी जान हरवत कितने खत्रा आतम होती है तो बहुत से सवालात उठाय है ऐश्ची शेहीत की शहादत पर वो उन में से कुछे किए हैं कि अर्शची श्रीफ की जिंदगी में ही उन पर इतना खोफ डाल दिया गया था इतना उनका खोफ बढ़ा दिया था वतन की जमीन उन पर तंग कर दी गई थी उनको इसकदर मजब कर दो अर्षिद श्रीफ को अराइवल वीजा पर कीमिया की सरजमीन नजर आई जो उन्हें लगा के उनकी हक में बहतर होगी वहां चले गए वहां से फिर उन्हें दुबारा ना तो दुबई और ना ही किसी और मुलक का वीजा वो दिया गया फिर आखिर अंजाम क्या होता है उन्हें बेदर्दी से शहीद कर दिया जाता है अर्षिद श्रीफ की वालदा ने अपनी दुखास्त में कुछ नाम नामजद किये हैं जिनका तालुक पाकिस्तानी फोट से ही है कि उनके खिलाफ मकदमात दार्च किया जाएं और मेरे बेटे के नाहक जो कतल है नाहक जो ख को सरांस हैं जिनको नामजद किया अब यह फोज वह इदारा होता है इसके तरफ लोग इनसाफ के लिए देख रहे होते हैं लेकिन गुजिश्टा कुछ सालों में काहरे ही कुछ शिच्टा कुछ माह में जैसे शबाज हकूमत के दुरान में हमने देखा जा रहे कि फोज को क्या होता है कि अपनी अवाम की हिफाज़त करना अपने इदारों की हिफाज़त करना अपने मिल्क की हिफाज़त करना इस काम को छोड़के फोज जो है आजकल स्यासत में घुजिरिया इसको नहीं इसको होना चाहिए ये नहीं होना चाहिए वो नहीं होना चाहिए पोलिसि वो सहाफी थी जिन्होंने हमेशा मुझलूम के लिए जुल्म के खिलाफ आवाज उठाई अब हमारा फ़र्स बनता है कि उनके नाहग को उनके नाहग जो उनका खून बहाया गया मैंने इनसाफ देना चाहिए तो The Case Starts in Pakistan and Ends in Kenya अब हम यह नहीं कह सकते कि Kenya में पीछा हुआ किन्या में कुछ हुआ यह हुआ वो हुआ किन्या में ने इतना तंक कर दिया गया उनकी जोग छुडवा दी यह अरवाय को इतना मजबूर कर दिया गया अगर अगर अपना चैनल चलाना चाह रहे हो तो अब आसीफ अली जड़दारी के मताबिक पिपल पार्टी जब भी इक्तदार में आई है उसने इनसानी हकोग की फुल जमेदारी नी भाई है क्या नी भाई है अब सिंद में पिपल पार्टी की हकूमत है वहाँ पे सलावजदगान है इन्होंने किसी को घरना घर बना के दी है और जो बना के दे रहे हैं इनकी ऐसी पॉलिसीज है कि वहाँ पे अवाम जो है वो रो रही है क्योंकि सर्दियों का मुसम आ गया तो जाहिरा सर्च छुपाने के लिए च्छत तो चाहिए और बचे बिमार हो रहे हैं मतलब कुछ भी नज़र नहीं आ रहा अब सिद्ध हकूमत ने क्या किया मेरा मतलब की पीपल पार्टी की जो हकूमत है उन्होंने तो इन्सानी हुकों को बहुत बचाया वा क्या बचाया उसकी धजियां और आदिया बेड़ा गरक हो गया सिंदका बिलाल साहब जो फीफा कर देखने पहुंचे हैं कि भाई सब अपनी जिम्हेदारी तो पुरी कर लो अवाम को रिलीव तो दो अवाम की मदद तो करो तुम लों की हकूमत है उनको सर चुपाने के लिए जगह तो दो एक सेनिटर को बेहद जलील तिया जा रहा है आजम सवाती एक 75 साला बजर्ग जो के सच के खिलाफ जल्म के खिलाफ हमेशा सच के साथ आवाज उठाते हैं उनको बहुत तकलीफ पहुंचाई जा रही है सिंद बलोचिस्तान और इसलामबाद की जो हकूमते हैं उनके उपर पर्चे कटे हुए आजम सवाती की ग्यार मुजूदगी में उनके फार्म या तो ये नीजी पर नीजी जिसे में तो बताएगा ना कि मुझसे मेरे साथ ये टोर्चर हुआ अब जैसे आजम सवाती की वीडियो लीकी इसके बारे में हम सब जानते हैं उनको इंसाफ दिया गया उनको इंसाफ नहीं मिला अजाद कश्मीर में पीटी आई ने 817 सीटे जो हैं जीती हैं समा और जीयों के मताबिक पीटी आई जो हार गया अब यहां पर क्या चल रहा है शहबास हकूमत है हकूमत इक्तदार है इक्तदार है हकूमत है इस्टैबिश्मेंट कबजे में जिस जुल्म है और पाकिस्तान में आजकल होई किया रहा है पाकिस्तान में ह सकते हैं, कि जए फमोए की आप थी, तरफ कि अब दीजन कर एक का दासा की फाहन पाकिस्तान की एकोनमी बहुत बरी तरह से बसदीर हो गई है कि पाकिस्तान के ख़जाने में जैसे कि पीछली वीडियो ने बढ़िए क्लाई में कि प्लैनिंग किया थी कि शहबाज श्रीफ कभी ना अपना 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 कमल कर ले अपनी टीम कमल कर ले तो बना दिया जाएगा वजीर आजम अब बीबी साहिबा मर्यम नवाज और नवाज श्रीफ उनकी इसमें कहलो के वह इस पर मुत्तफिक नहीं हुए कि कोमिक दाने म को जाने दो तो इस वज़ा से इमरान खान जो इक्तदार में आए वजीर आजम बने उनकी अकूमत बन पाई इस वक्त भी शहबाज श्रीफ को ही कहते है कि जनरल कमर जवेद बाजवा साहब रिटाइड अफसर है आर्मी चीफ के कि उनकी जो है वह उनकी खौहिस थी कि शह अब सलमान शहबाज जो है वह उन पर मनी लोंडरिंग का और बोच से कैसी चल रहे है तो वह अब जमानत लीके पाकिसान वापस आ रहे है तो एरपोर्ट पर उनके इसक्बाल करने के लिए कोई नहीं गया तो मतलब देखा जा सकते है कि जब अर्षर श्रीफ शहीद की जो मैज पाकिसान पहुँझी थी तो लाखों की तदाद में लोग जो एरपोर्ट पे थे सड़कों पर खड़े थे उनका इस तकबाल किया गया तो देखा जा सकते है कि चोर चोर ही रहता है और मरने वाला मरने के बाद भी जो है लोगों की चीखा निकलवा रहा है उमीद करत को इंसाफ दुरूर मिलेगा आज के लिए बस इतना ही और अपने चैनल का बहुत ख्यार रखेगा अल्ला हाफीज